हाय एवरीवन, मेरा नाम है साजिद मदान। तो आज के टॉपिक में हम बात करेंगे एक wedding की cinematography किस तरह से हम बेस्ट कर सकते हैं, किस तरह से अपने आप को इम्प्रूवमेंट में ला सकते हैं। तो आज का टॉपिक इसी पे है दोस्तों। अगर आप बिगिनर्स हैं तो आपके लिए वीडियो बेस्ट है, अगर आप प्रोफेशनल हैं तो इस वीडियो को स्किप कर सकते हैं दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, आइए। सबसे पहले दोस्तों, एक wedding के अंदर बहुत सारे फंक्शंस होते हैं, रिंग सेरेमनी, हल्दी, मेहंदी, उसके बाद संगीत, उसके बाद जयमाला, फेरे। तो दोस्तों एक wedding अपने आप चलती रहती है। तो हम लोग क्या करते हैं, उस wedding के सहारे हम भी चलते रहते हैं दोस्तों। कुछ भी यूनिक करने की कोशिश नहीं करते हैं दोस्तों। क्यों नहीं करते हैं? क्योंकि हमारे अंदर कॉन्फिडेंस की बहुत ज़्यादा कमी होती है। अगर जैसी पूरी wedding के अंदर हमें पोर्ट्रेट्स भी दिए जाते हैं तो हमारा कॉन्फिडेंस वहाँ पे भी लो हो जाता है कि पोर्ट्रेट तो आते नहीं, हम फोटोग्राफर को बोलते हैं कि आप पोर्ट्रेट कराओ, मैं खींच लूँगा, मैं तो सिनेमेटोग्राफर हूँ। तो इन चीज़ों की दोस्तों बहुत सारी कमी है कि सबसे पहला पॉइंट है कॉन्फिडेंस। दोस्तों बहुत सारा कॉन्फिडेंस wedding के अंदर रखना पड़ता है, स्माइल रखनी पड़ती है, क्लाइंट को बोलना पड़ता है हाँ जी आइए जी, ऐसा कीजिए वैसा कीजिए, बहुत स्माइल। अगर आप पॉजिटिविटी पैदा करेंगे, एनर्जी पैदा करेंगे, क्लाइंट के अंदर भी बहुत सारी एनर्जी आती है दोस्तों। कॉन्फिडेंस के साथ साथ जैसे ब्राइड रेडी हो रही है, उसके मेकअप शॉट्स, उसके बाइट्स कैच कीजिए, उसके बाद सोलो शूट करें ब्राइड का, उसके बाद कपल पोर्ट्रेट्स और फैमिली कवरेज, फैमिली की बाइट्स, ये सारी चीज़ें दोस्तों बहुत मायने रखती हैं। तो दोस्तों इसके बाद आता है cinematography. आपकी cinematography के अंदर बहुत सारे इमोशंस होने चाहिए, कैंडिड शॉट्स होने चाहिए। अगर आपके कैमरे की तरफ कोई भी देख लेता है तो वो आपका cinematography के अंदर क्लिप नहीं गिना जाता, क्योंकि वो ऑलरेडी ख़राब हो चुका है दोस्तों। असली अगर cinematography या इमोशंस कैच करना चाहते हैं, नेचुरल कैंडिड शॉट्स आप निकालेंगे। अगर आपके कैमरे में किसी ने भी देख लिया तो आपका आई कॉन्टैक्ट कैमरे से हो गया, मतलब किसी भी क्लाइंट का, तो वहाँ पे cinematography नहीं माना जाता दोस्तों। अगर आप प्रोफेशनल सिनेमेटोग्राफर बनना चाहते हैं तो आपको बिल्कुल कैंडिड नेचुरल हंसते खेलते शॉट्स कैच करने पड़ेंगे दोस्तों। उसके अंदर पूरा सिनेमैटिक फील आएगा दोस्तों, इमोशंस होंगे, तभी वो आपका एक cinematography क्लिप माना जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों इसके बाद आता है steady shot and hand held. यहाँ पे दोस्तों wedding के अंदर हमें बहुत सारी जगह पे हैंड हेल्ड कैमरा यूज़ करना पड़ता है। जहाँ पे भी एक्शन हो रहा है दोस्तों वहाँ पे हम कैमरा हैंड हेल्ड यूज़ करते हैं, प्लस मैनुअल फोकस पे यूज़ करते हैं दोस्तों, कि फोकस हमारा हंट ना हो। जैसे बारात आ रही है, वेन्यू के अंदर डांस हो रहा है, जयमाला हो रही है या सिंदूर भरने की रस्म है, वहाँ पे सारा hand held plus manual focus पे काम किया जाता है, क्योंकि उन चीज़ों के कुछ शॉट्स होते हैं नो रीटेक, जैसे जयमाला होगी या सिंदूर भर दिया या रिबन कट गया, वहाँ पे नो रीटेक दोस्तों। इसीलिए hand held plus manual focus पे वो शॉट्स हम लोग लेते हैं।
तो जहां पे भी एक्शन सीन हो रहा है वहां पे आपने कैमरा हैंड हेल्ड यूज करना है। ब्राइड की एंट्री हो रही है वहां पे गिम्बल यूज कर सकते हैं। जहां पे पूरा शांत माहौल है वहां पे ही आपने गिम्बल यूज करना है। जहां पे पूरा एक्शन चल रहा है वहां पे हमेशा आपने हैंड हेल्ड कैमरा यूज करना है दोस्तों, वो भी मैनुअल फोकस के ऊपर। तो दोस्तों इसके बाद आता है फैमिली कवरेज। तो दोस्तों फैमिली कवरेज बहुत ज़रूरी है। अगर पूरी wedding के अंदर फैमिली के शॉट्स नहीं आते हैं, हाईलाइट के अंदर नेचुरल कैंडिड शॉट नहीं होंगे तो क्लाइंट आपसे कंप्लेंट कर देगा, क्योंकि उसे किसी अदर पर्सन से कोई लेना देना नहीं। जब फैमिली मेम्बर हाईलाइट देखते हैं सिर्फ अपने आप को ढूंढते हैं कि हम कहाँ हैं। तो इसलिए जो भाई बहन उनके कैंडिड शॉट लीजिए, जैसे रिवीलिंग शॉट लीजिए, उनसे आप कुछ करवा भी सकते हैं, बाइट्स ले सकते हैं। उसके बाद उनको टारगेटेड कीजिए, जैसे वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी करते हैं चुपके चुपके से हम उनके कैंडिड शॉट्स मूवमेंट्स कोशिश करनी है कि बेस्ट अच्छी कवरेज करनी है फैमिली की, तभी आप एक अच्छा हाईलाइट बना पाएंगे दोस्तों। तो दोस्तों इसके बाद आता है लाइव ऑडियो रिकॉर्डिंग दोस्तों। तो मेरा मानना है जब हम cinematography करते हैं हंड्रेड पी हंड्रेड एम, जैसे एम थ्री कैमरा है उसके अंदर, या Sony A seven S three है, हंड्रेड एफ पी एस पे शूट करते हैं एंड उसके अंदर स्लो मो बिल्कुल भी नहीं करते, सिर्फ पोर्ट्रेट्स हम स्लो मोशन में खींचते हैं, बाकी सारा wedding हमारा है जो हंड्रेड एफ पी एस पे ऑडियो के साथ चलता है दोस्तों। ऑडियो बहुत ज़रूरी है दोस्तों, अगर मेरा कोई भी हाईलाइट देखेंगे नेचुरल ऑडियो के ऊपर ही चलता है। एडिटिंग के थॉट्स हम साथ लेके चलते हैं कि हम इस तरह से स्टार्ट कर लेंगे, ओपनिंग कर लेंगे, एंडिंग कर लेंगे। ऑडियो जैसे पंडित जी फेरे कर रहे हैं तो वहाँ पे बोल रहे हैं, उनका नेचुरल ऑडियो, जैसे बारात आ रही है उसका नेचुरल ऑडियो, रिबन कट रहा है उसका नेचुरल ऑडियो
और नर्वस नहीं थी।
कर रही हो हम नर्वस ही है।
दिमाग में प्रॉब्लम हो रही थी मेरे <laughs> शादी से। कौन?
दस काट लिए ऐसे एक्ट करता मैं।
आपको बहुत इंप्रूवमेंट करेगा एक अच्छी cinematography के लिए। हमेशा आपने क्या करना है दोस्तों कि ऑडियो को रिकॉर्ड करना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। पूरा wedding आप यहाँ स्लो मोशन के ऊपर नहीं खींचेंगे दोस्तों। तो दोस्तों बाकी कौन सा लेंस कहाँ यूज़ करना है लिंक डिस्क्रिप्शन में आप जान सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, आज के लिए इतना ही। GRY India चैनल सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।